प्यार की ना तो कोई उम्र सीमा होती है और ना ही कोई दीवारें, लेकिन प्यार में ज़रूरी होता है तो वो है सच्चा मन, साफ दिल, सच्चाई और सबसे बड़ी परिवार का साथ। और ऐसा ही कुछ हुआ है जहां पर एक बेटे ने अपनी मां की शादी कराई है, जिसके बाद उस बेटे का एक इमोशनल पोस्ट भी सोशल मीडिया पर काफ़ी तेज़ी से वायरल हो रहा है। नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। एक ताज़ा मामला निकलकर सामने आया है जहां पर एक बेटे ने अपनी 53 साल की विधवा मां की शादी कराई, वो भी इसलिए क्योंकि उसकी मां ने अपनी ज़िंदगी में कई पड़ाव देखे, को कई चीज़ों को झेला और जब साल 2013 में उस औरत ने अपने पति को खो दिया, जिसके बाद वो बेहद अकेली हो गई, तब उसके बेटे ने सोचा कि जब ज़िंदगी में सबका साथ होना इतना ज़रूरी है तो उसकी माँ के पास क्यों नहीं किसी का साथ हो। और इसी पहल को करते हुए बेटे ने अपनी 53 साल की माँ की खुशी खुशी शादी भी कराई, जिसके बाद उस बेटे का एक बेहद इमोशनल पोस्ट अपनी माँ को लेकर, समाज को लेकर, प्यार को लेकर सामने आया है, जिसे लोग खूब पसंद कर रहे हैं और सोशल मीडिया पर यह काफ़ी तेज़ी से वायरल भी हो रहा है। साथ ही साथ हम आपको उस शादी की तस्वीर भी दिखाएंगे जिसमें वो 53 साल की माँ बेहद खुश भी नजर आ रही है। पहले आप इस इमोशनल पोस्ट को देखिए। जिमीत गांधी ने एक इमोशनल पोस्ट किया और वो कुछ इस प्रकार है। She lost her husband in 2013 when she was just 44. She was diagnosed with stage 3 breast cancer in 2019. She underwent multiple chemo sessions and after 2 years came roaring back. She contracted the Delta variant while undergoing cancer treatment. She has been racked with anxiety and depression since a time I cannot even remember. Most of the time she was alone back in India as we pursued our careers elsewhere. But she didn't give up. She found love. She decided to break all the stigmas, all taboos in Indian society and married someone she loves. She found love at the age of 52. She's a warrior, she's a fighter, she's my mom. To all the people of my generation back in India, if you have a single parent, please support their decision to find companionship, love and mental health above all else. दरअसल एक महिला ने 53 साल की उम्र में शादी की। खास बात यह है कि उनके इस निर्णय का उनके बेटे ने भी स्वागत किया है। सोशल मीडिया पर बाकायदा एक पोस्ट लिखा है जो कि अब बेहद वायरल है।
एक बेटे ने अपने 53 साल की मां के लिए भावुक पोस्ट सोशल मीडिया पर लिखा है। दरअसल महिला ने 44 साल की उम्र में अपने पति को साल 2013 में खो दिया था। इसके बाद वो कैंसर और कोविड से पीड़ित हो गई थी। बेटा बाहर रहता था और मां को भारत में अकेले रहना पड़ रहा था। तमाम मुश्किलों के बावजूद महिला ने हिम्मत नहीं हारी और पिछले साल उन्हें एक व्यक्ति से प्यार भी हो गया, जिससे उन्होंने शादी कर ली। महिला ने कैंसर और डिप्रेशन जैसी बीमारियों को भी झेला था, लेकिन उन्होंने कभी उम्मीद नहीं खोई। महिला के बेटे जिमीत गांधी ने लिंक्डइन पर अपनी मां के इमोशनल कहानी को बयां किया है, जिसे यूजर्स भी खूब पसंद कर रहे हैं। यूजर्स ने भी जिमीत के पोस्ट की तारीफ की है। लिंक्डइन प्रोफाइल के मुताबिक जिमीत गांधी रिफाइनेटिव नाम की कंपनी में सेल्स एंड अकाउंट मैनेजर है और मैनेजमेंट का काम देखते हैं और दुबई में रहते हैं। जिमीत गांधी ने अपने पोस्ट में अपनी मां को फाइटर और वॉरियर की उपाधि से नवाजा है। उन्होंने जो पोस्ट लिखा है उसका अंश क्या है वो भी हमने आपको बताया है। जिमित ने लिखा है कि उसकी माँ एक वॉरियर है, एक फाइटर है, जिसने आखिरकार इतनी परेशानियों के बावजूद अपने प्यार को ढूंढ लिया और उसे पा भी लिया। आपको बता दें कि जिमित ने अपने पोस्ट में आगे अभी लिखा है कि मेरी पीढ़ी के जितने भी लोग हैं, अगर आपके माता पिता सिंगल हैं तो उनकी मदद करें, अगर वो कोई साथी तलाशते हैं तो उनका समर्थन करें। जिमित ने एक मीडिया कंपनी से बातचीत करते हुए यह बताया कि उनकी मां ने शुरुआत में अपने रिलेशनशिप के बारे में बताने से संकोच किया था, लेकिन यह बात उनकी पत्नी को बताई। जिमीत के मुताबिक उनकी मां की शादी 14 फरवरी साल 2022 को हुई। एक 53 साल की मां जिसने अकेले ही सब कुछ झेला, जिंदगी के हर पड़ाव को पार किया और जब वो 44 साल की थी तब उनके पति का देहांत हो गया, जिसके बाद वो बेहद अकेली पड़ गई। तमाम बीमारियों से जूझने के बाद भी उन्होंने हिम्मत नहीं हारी। कोई उनके साथ नहीं था, लेकिन जिंदगी के इस पड़ाव में भी उन्होंने अपने प्यार को तलाश ही लिया और आखिरकार इस बात को उनकी फैमिली ने एक्सेप्ट किया, जिसके बाद दुबई में रह रहे उनके बेटे ने ही खुद उनकी शादी बेहद खुशी खुशी कराई। आज पूरा परिवार खुश है और बेटे के द्वारा लिंक्डइन जैसे सोशल प्लेटफॉर्म पर एक इमोशनल पोस्ट शेयर किया गया है, जिसमें उसने अपनी माँ की सारी कहानी को बयां भी किया है और सारे इस जनरेशन के यूथ से ये अपील भी की है कि अगर उनके पेरेंट्स सिंगल हैं तो उनकी मदद ज़रूर करें, उनकी भावनाओं की कद्र ज़रूर करें। फिलहाल के लिए इस रिपोर्ट में इतना ही। कई अपडेट्स के लिए हमारे साथ बनी रही News4Nation में। नमस्कार।